नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि SMDOM टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, SMDOM टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और SMDOM टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, SMDOM एक ब् का कॉंबिनेशन होता है, SMDOM टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन रैबिप्राजोल 20 mg और डोमपेरिडोन 10 mg होता है, SMDOM टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करती है, SMDOM टैबलेट का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनन होने पर SMDOM टैबलेट का उप्योग किया जाता है, SMDOM टैबलेट को डॉक्तर एंटिबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ, दवाओं की वज़़से होने वाले साइड इफेक्स को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है, जैसे दर्द को कम करने के लिए की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है, ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है, इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़़से ये साइड इफेक्स ना हो, इसलि एसिड रिफ्लक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी एसेम्डोम टेबलेट का उप्योग किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में एसेमडोम टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में एसेमडोम टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे पेट में द दस्त होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा SMDOM TABLET की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक SMDOM TABLET का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक SMDOM TABLET को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आईरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना SMDOM TABLET को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार SMDOM TABLET को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। SMDOM TABLET की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब SMDOM TABLET का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से SMDOM TABLET को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमिन्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की SMDOM टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। आम तोर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर SMDOM टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। SMDOM टैबलेट को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए। दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को SMDOM टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका SMDOM टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।